नमस्कार आदाब नियूस फाइव एम जमशेदपूर में आपका अस्तक्बाल आए नजर डालते हैं जमशेदपूर की खाहत पर जमशेदपूर की जिला परिस्मों क्याले पहुंचे जमशेदपूर ट्रांस्पूर वेलफर एंसोसियेशन के सदस्यों नहीं आरक्षी अधिक्षक नगर के नाम एक मांग पत्र सौपकर शहर की विपिन शेत्र में चलती गाड़ी में हो रही चोरी परंकुष लगाने एवं चोरो के खड़ी कारवाई करने की मांग की है जमशेदपूर ट्रांस्पूर वेलफर एसोसियेशन के अधियक्षा खिलेश कुमर यादव ने कहा कि चोरी की घटना इस जादा तर्सलाग रोड लिट्टी चौक होते वे बुयांटी बस स्टेंड के बीच घट रही है जहां ड्राइवर द्वार विरोध करने पर चोरो द्वारा हतियार कब्बे दिखा कर डराया दमकाया जाता है ऐसे में हर गाड़ी मालिक को रोजाना 10,000 से लेकर 35,000 तक का लुक्सान होता है जहां चलती गाड़ी में कॉपर वायर एवंबा निसामा चोरों दुआरा काटे जाने से बड़ी गट ना भी गट सकती है हैतर में हमजिला प्रिस प्रशासन से चोरों पर कड़ी कारवाही करने की मांग कर रहे हैं लोगों की कंपनी की और सभी राक ओनर्स की जो बड़ी बड़ी गाड़ियां है जो टाटा स्टील या बारा से जो गाड़िया आती है वह सब भूईयडी प्रिसम उन्दा चोक से फोके फ्रॉस करती है और उसमें टेलर का सब्सक्राइबर करने करता है तो उसे अस दिखा कर तरहा तो भगा दिया जाता है कि यह जो घटना हैं लगातार हो रही है और इधर जो है घटना पड़े पैमाने पे हो रही है और सभी लोग इस घटना से तरस्त हैं उसमें एक बार एक टेलर से समान उतरने के बाद लगबल मिलमत 10,000 से लेकर के 30-35,000 हम लोगों का नुक्सान हो रहा है इतना बड़ा नुक और हम लोग रोक ठाम के लिए क्या मांगे आप लोगों क्या कहने से रुखेंगे इस पे जैसे चोरी घटना और हम लोगों ने तो डिसाइड किया है कि वहां पे एक पर्मानेंट पुलिस का कैम्प लगाया जाए और उसके बाद दूसरा मानगो गिरसम उंडा चौक से ले कर दो